हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। बच्चों आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास सिक्स का, ठीक है। क्लास सिक्स का हम लोग गणित डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपका प्रश्नावली 11.1 यानी 11.1 का जो है आपका, यानी 11.1 का जो प्रश्नावली है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके बेसिक नॉलेज के लिए। आपको इसमें कोनों को पहचानना होगा। यदि आप कोन को नहीं पहचान रहे हैं तो आपको यकीन जानिए क्लास सेवन और क्लास एट में बहुत दिक्कत होने वाली है। यानी, यानी आपको आज के इस वीडियोस में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आप यहाँ पे कोनों की पहचान कर पाएंगे, कोनों का नामकरण कर पाएंगे, यानी कोन को आप किस नाम से देंगे। एक कोन आपको बनाया जाता है, उस कोन का नाम देना पड़ता है, सटीक नाम देना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक आपको बने रहना। यदि आप hamare chainal पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको आप ही के क्लास के सभी वीडियोज़ यहाँ पर बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध कराया जाता है, ठीक है। कोई भी फीस नहीं लगता है, तो यूट्यूब पर आपको बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध कराया जाता है। तो आप hamare chainal को सब्सक्राइब कर कर रखें, घंटी के बेल आइकन को दबा कर रखें अगली वीडियोस के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन को सबसे पहले हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आप जूम कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको क्लियरली समझ में आए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि दी गई आकृति में kon ka naam दर्शाइए। दी गई आकृति में kon ka naam दर्शाइए। सबसे पहले बच्चों आपसे मेरा निवेदन है कि आप मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनेंगे और बिल्कुल स्थिर हो जाइए, ठीक है। और आप इसको सुनने का प्रयास कीजिए। देखिए कोन आपको यहाँ पे है, कोन, कोन से आपको बच्चों याद रखना है कोना, कोन से कोना याद रखना है, ठीक है। तो देखिएगा आप कभी आपके कमरा होगा यहाँ पे, इस तरह से आपका कमरा होता है, हर कमरे में एक कोना होता है, होता है ना। तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपके पास चार कम, कमरे में आपके पास चार कोना आपको दिखेगा बिल्कुल साइड में, ठीक है। इसी प्रकार से कोना से ही हम लोग कोन का नामकरण हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पर एक कोना बन रहा है, एक कोना यहाँ बन रहा है और एक कोना यहाँ पे बन रहा है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक में आपको एक त्रिभुज दिया गया है और इन त्रिभुज में जो है आपके कोनों के नाम को लिखना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन बिंदु आपको नजर पे आ रहा है, एक है पी, एक है आपका क्यू, एक है आपका आर। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम आपसे पूछे कि इस त्रिभुज का नाम बताइए, तो बच्चों आपको बताना है कि ये त्रिभुज है हमारा पी क्यू आर। कौन है बच्चों? P Q R. ये इसका बताना बिल्कुल सही होगा। आप पी आर क्यू भी बोल सकते हैं, क्यू आर पी भी बोल सकते हैं, लेकिन ये पी क्यू आर सीक्वेंस में होता है, यानी A B C D alphabet order में होना चाहिए, ठीक है। पहले पी आएगा, फिर क्यू आएगा, फिर आर आएगा ए बी सी डी में। इसी प्रकार से इसलिए इसका नाम जो सही नेमिंग होगा वो होगा पी क्यू आर, ठीक है। इस नियम को भी हम लोग कोन में भी लागू करेंगे। अगर हमें अब इस वाले कोन का अगर नाम लिखना हो तो सबसे पहले आप कोन का सिंबल दीजिए, ठीक है। कोन का सिंबल देने के बाद जिस कोन का आप नाम लिख रहे हैं वो वाला जो अक्षर है वो बीच में आता है। वो वाला अक्षर कहाँ आता है बच्चों? बीच में आता है, ठीक है ना। अब बीच में आने के बाद आपको क्या करना है, अगल बगल ये दो नेम आपका बच गया, तो इस तरह से जाएगा। देखिए यहाँ से यहाँ गया और फिर इधर उठा, उठा ना, यहाँ से यहाँ गया फिर इधर उठा। तो इसमें भी तीन पॉइंट है, एक पॉइंट, दो पॉइंट और तीन पॉइंट। हमने कहा है कि यदि आप बीच वाले का नाम लिख रहे हैं तो इस वाले को आप क्या रखेंगे, बीच में रखेंगे। और इसके पहले कौन हो गया, क्यू, तो क्यू आप यहाँ रख दीजिए और एक बच गया आपका आर। तो कौन सा एंगल बना, Q P R, Q P R, ठीक है, बन गया।
समझ में आ गया आपको? चलिए उसके बाद हमें कौन सा बनाना है, कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब हमें ये वाला एंगल बनाना है, ठीक है। अब इस वाले एंगल को बनाना है तो फिर हम एंगल का निशान देंगे। एंगल का निशान देने के बाद आप देखिए आर को बनाना है ना, तो आप आर को बीच में रखेंगे। जब आप आर को बीच रख दिए तो आप इस बार क्या करेंगे, इसके बाहर कौन है, ये है, तो आप लिख दीजिए पी आई, यहाँ पर लिख दीजिए क्यू, तो पी आर क्यू, ठीक है। एक कोण बन गया पी आर क्यू, यानी पी से यहाँ गया और यहाँ से यहाँ आ गया, तो एक कोण ये बन गया। अब एक कोण बचा है आपका ये वाला, ठीक है ना। तो इस वाले कोण का देखिए किस प्रकार से बच गया आपका क्यू। तो एक कोण बनाने के लिए आप फिर से यहाँ पे कोण का सिंबल दीजिए और जिसका नामकरण कर रहे हैं उसको बीच में रखिए। अब आपका हो गया क्यू, क्यू के पहले कौन है, आर, तो आर लिखिए, क्यू लिखिए और पी लिखिए, ठीक है। इस तरह से भी आप बना सकते हैं, तो या नहीं तो आप पी लिख दीजिए, पी सिंपल होगा, पी क्यू आर, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं पी क्यू आर, यहाँ से यहाँ जाइए और फिर यहाँ से यहाँ जाइए, ये अल्फ़ाबेट ऑर्डर में हो जाएगा पी क्यू आर, यानी ये एंगल। तो तीन एंगल आपको यहाँ पे दिखाई दिया। कौन कौन सा एंगल था, एक था आपका क्यू पी आर, फिर था पी आर क्यू, एक था पी क्यू आर, ठीक है। यानी तीन कोणों का आपने नामकरण कर दिया है, ठीक है बच्चों। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया किस प्रकार से नाम लिखना है। अगर आपको समझ में आ रहा है बच्चों तो कमेंट कर कर बताइए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए, अगर आपको समझ में नहीं आया तो नेक्स्ट वाले टॉपिक पे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए दूसरा सवाल देखते हैं। अब देखिए दूसरा सवाल में, इस सवाल को ध्यान से देखिएगा बच्चों। इस सवाल में देखिए आपके पास देखिए चार एंगल आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यानी चार कोण आपको दिखाई दे रहा है। अब इसका हमको नामकरण करना है तो किस प्रकार से करेंगे, अभी आपको हमने बता दिया था। सबसे पहले मान लीजिए आप किसका करेंगे, आप डी को ले लीजिए, ठीक है, ये वाला डी को ले लीजिए। तो आप कोन का सिंबल दीजिए, कोन का सिंबल देने के बाद डी जिसका आप नामकरण कर रहे हैं तो वो तो बीच में रहेगा ही रहेगा। आप इसको क्या लिख सकते हैं, ए डी सी। अच्छा पहले सी आता है कि पहले ए आता है ए बी सी डी में, बोलिए। तो ए बी सी डी में पहले ए ना आएगा तो ए से स्टार्ट करेंगे, ए ए डी और सी, कौन ए डी सी, यानी इसका काम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं। नेक्स्ट में है हमारा, मान लीजिए हम इस वाले को ए को नामकरण करेंगे तो फिर एक कोन का सिंबल देंगे, ए को बीच में रखेंगे। अब डी और बी, तो डी और बी में पहले कौन आएगा, बी आएगा ए बी सी डी में, तो बी से स्टार्ट करेंगे, तो बी, बी से गए ए, ए से आ गए डी पे, तो बी ए डी, तो बी ए डी देखिए ये कोना बन गया ना, बी से ए गए, ए से डी आए, तो बी ए डी ये कोना बना, तो बी ए डी आ गया। तीसरा कोण चलेंगे हम, ठीक है, तो तीसरा कोण करेंगे, ये वाला कोण भी आपका हो गया। तो तीसरा कोण देखिए, तीसरा कोण में हमारा है कोण बी वाला है ना, तो फिर से कोण का सिंबल बनाइए। कोण का सिंबल बनाने के बाद इससे बी वाला बनाना है तो बी का सिंबल दे दीजिए। बी का सिंबल देने के बाद आपको क्या करना है, आपको देखना है आपके पास ए और सी बना दोनों छोर में। अगर हम इस एंगल की बात करें तो इसके दोनों छोर में एक ए है और एक सी है, तो ए और सी में सबसे पहले कौन आता है, ए, तो आप लिखेंगे ए बी सी, कौन ए बी सी, ठीक है।
अब ये भी हो गया। अब नेक्स्ट है हमारा बच्चों, नेक्स्ट में देखेंगे, नेक्स्ट ये भी कोण बन गया। अब बचा एक और कोण सी, तो आप कोण बनाइए, सी को बीच में रखिए। अब देखिए बी और डी, इसके जो एंगल के दोनों छोर पे कौन है, बी और डी है। तो बी और डी में सबसे पहले कौन आएगा, बी आएगा। तो बी सी डी, ये आपका चार एंगल बनकर आपका तैयार हो गया, यानी चार कोणों का नाम आपने यहाँ पे लिख दिया है। कोण ए डी सी, कोण बी ए डी, कोण ए बी सी और कोण बी सी डी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया है। समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर, अगर, अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिएगा बच्चों, हमारा तीसरा नंबर सवाल को ध्यान से देखिए। तीसरे नंबर सवाल पर भी हमें कोणों का निर्माण करना है, ठीक है। और ये थोड़ा इजी है, थोड़ा सा इजी है, आपको समझ में आएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पर आपको कितने कोण बन रहे हैं, देखिए यहाँ पर आपको कोणों का नाम लिखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए हम कोणों का नाम लिखेंगे, कुछ कोनों आपको बता देते हैं, बाकी का आप जो है अपने से प्रयास करेंगे, शायद इसमें से और भी कोण आप निकाल पाएँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे दो तीन कोण आपको बता देते हैं। देखिए एक कोण हम लोग क्या बनाएंगे, ए है, ओ है, सी है। तो ये एक कोण बन रहा है ना, एक कोना यहाँ पे बन रहा है ए ओ, ए ओ सी से। तो आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो ए ओ सी में तो ओ तो आपका बीच में रहेगा, ओ तो आपका बीच में रहेगा, लेकिन ए और सी में पहले कौन आएगा, ए, तो आप ए लिखेंगे और सी लिखेंगे, तो ये आपका बन गया ए ओ सी, ठीक है। ध्यान रखेंगे आप इसे रिपीट नहीं कर सकते हैं, आप सी ओ ए भी लिखेंगे तो बात एक ही होगा, लेकिन हम लोगों ने इसे सजा के लिखा है, ठीक है ना। तो ए ओ सी यहाँ पर एक कोण बन के तैयार हो गया। अगर हम दूसरे कोण की बात करें, ठीक है, अगर हम दूसरा कोण की बात करें तो यहाँ पर एक कोण और बन रहा है। अगर हम ए से जाएँ ओ, ओ से आएँ बी, तो ए ओ बी, ए ओ तो आपका बीच में रहेगा, ए इधर रहेगा और बी यहाँ रहेगा, तो कोण ए ओ बी भी एक कोण बनकर आपका तैयार हो गया, ठीक है। अगर हम बात करें तो यहाँ से देखिएगा बी से जाएगा ओ आ जाएगा सी, तो कोण आपका बी ओ सी है ना, बी ओ सी कोण भी, तीन कोण आपको हमने यहाँ पे बनाकर दिखा दिया। आप कोशिश करेंगे और हमें कमेंट करके बताएंगे इसके आगे कौन बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि बच्चों आपको आज का ये क्लास बिल्कुल पसंद आया है। क्लास पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। बच्चों यदि अगर आप लोगों को आज का ये वीडियोस बिल्कुल पसंद आया है तो आप हमें कमेंट कर कर बताएंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। यदि अगर आप हम कमेंट करेंगे तो हम आपके लिए अगले पार्ट में क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव भी लेकर के आएंगे, ठीक है बच्चों। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा और आपने हमारे वीडियोस को पसंद भी किया होगा। तो हमें कमेंट कीजिएगा कि आपको अगली वीडियोस चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलेंगे ही ज़रूर अगले वीडियोस में। Thank you.